Hello traders and welcome to the studio members. आज की वीडियो अपना एक खास वीडियो होने वाला है बिकॉज आज के इस वीडियो में हम लोग open interest and volume spike को मर्ज करके किस तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट कर, कर सकते हैं इसके ऊपर एक ओपन डिस्कशन करेंगे। उससे पहले आज के ट्रेड को समझ लेते हैं। देखिए हिंडाल्को को हमने आज ट्रेड किया था एंड ये अपने कुछ सपोर्टिव एरियाज हैं, पूरी की पूरी रेंज, और यही रेंज हमारा आज का एंट्री पॉइंट और Stop-Loss एरिया बना था। जैसे देखिए प्राइस हमारा ब्रेकआउट के बाद support, again low high low high, और फिर से देखिए इसने करीब तीन या चार दिन पहले इसी लेवल पर सपोर्ट लिया था और आज की रेंज में डाउन साइड की तरफ इसने ब्रेकआउट दिखाया। क्यों इस स्टॉक को हमने ट्रेड किया था इसको भी देखेंगे एंड वॉल्यूम स्पाइक जिसके ऊपर हम लोग डिस्कशन करना चाहते हैं आखिरकार वो है क्या। जैसे कि फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर जब हम लोग यहाँ पर आएंगे, सो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखिए इसको भी अगर हम मर्ज करें या पीछे की तरफ देख करके चलें लोअर टाइम फ्रेम पर क्या प्राइस एक्शंस बन रहे हैं, तो सेम वैसे प्राइस एक्शंस आप देखोगे, एक हाई अगेन रीटेस्ट और देखिए उसी लेवल पर प्राइस हमारा सपोर्ट ले रहा है, अगेन देखिए इसी लेवल पर सपोर्ट, और आज ब्रेकआउट दिया है प्राइस ने सेम लेवल पर। और ये जो सपोर्टिव एरियाज बने हैं ये हमारे सपोर्टिव एरियाज थे जहाँ तक हमने अपना टारगेट बुक किया था। ओके, अब देख लेते हैं वॉल्यूम को ऑन करते हैं। आज की वॉल्यूम देखिए हिंडाल्को के अंदर किस तरह की है। 950 पर 915 पर अच्छी खासी वॉल्यूम का ब्रेकआउट, जैसे कि ये देखिए एक अच्छी खासी वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ। इस वॉल्यूम ने डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट करने के बाद में जहां पर हमारे स्विंग्स बने हमने अपनी एंट्री ली, Stop-Loss लगा और यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। ट्वेंटी सेकंड को भी देखिए यहाँ पर दो बजकर पंद्रह मिनट पर एक वॉल्यूम आई थी एंड उसके पहले भी हम देखेंगे ट्वेंटी सेकंड को मॉर्निंग में स्टार्टिंग में जो वॉल्यूम्स आई थी, अभी चलिए आगे चल करके हम लोग इसको और भी अच्छी तरह से देखेंगे। सो यहाँ पर सबसे पहले काम करते हैं, अपनी इस रेंज को डिलीट करते हैं। सो यहाँ से आपको देखिए एंट्री और Stop-Loss के एरियाज हमारे साफ हो जाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर अपनी ट्रेड बुक अपनी ओपन करेंगे हम लोग। सो अपने टर्मिनल पर लॉगिन करना पड़ेगा, शायद प्री लॉगिन होंगे, नो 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 लॉगिन करना पड़ेगा। सो यहाँ पर पासवर्ड वगैरह पुटअप करते हैं जल्दी से। मार्केट अगर ऐसे देखेंगे ओवरऑल तो आज मार्केट का मोमेंटम एक तरह से साइडवे मूवमेंट था, हालांकि स्टॉक अपने पास अच्छा था। प्रीवियस वीक में भी इतने अच्छे Stocks हम लोगों ने, इस वीक में भी अगर हम बात करें तो अच्छे Stocks हाथ नहीं लगे, लेकिन हिंडाल्को ने एक अच्छा मोमेंटम को आज दिखाया। ओके, सो लॉगिन कर चुके हैं। यहाँ पर हम लोग सबसे पहले अपनी एक काम करते हैं, पोजिशन बुक ओपन करेंगे। सो पोजिशन बुक में आप देख सकते हो ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है twelve thousand eight hundred and twenty five rupees का प्रॉफिट है। लास्ट टू टू थ्री डेज या अभी जैसा हमने बताया कि लास्ट वीक हमारा अच्छा नहीं गया है, बड़े प्रॉफिट्स हम बुक नहीं कर पाए just because of sideway market की वजह से। ओके, बट आज का हमारा फ्राइडे का दिन था, सो वीक एक अच्छी तरह से खत्म हो गया। ऑर्डर बुक ओपन करेंगे। ऑर्डर बुक में ओवरऑल आप देख सकते हो, अच्छा यहाँ पर पांच ऑर्डर लगे हुए हैं। मॉर्निंग में एक क्वांटिटी का ऑर्डर हमसे लग गया था, जबकि हमें मारना था पंद्रह सौ क्वांटिटीज़ का। Stop-Loss और एंट्री के बीच की जो दूरी थी उसके थ्रू जब हम कैलकुलेट कर रहे हैं तो क्योंकि दो रुपये कुछ पाँच पैसे का Stop-Loss आया था तो पंद्रह सौ क्वांटिटीज़ हमें लगानी थी, बट एक क्वांटिटी लगी, फिर बाद में हमने चौदह सौ निन्यानवे क्वांटिटीज़ लगाए तो पंद्रह सौ क्वांटिटीज़ का पूरा ऑर्डर हमारा फिलअप हो गया। तो एंट्री जो हमने इसके अंदर ली चार सौ पाँच रुपये साठ पैसे पर अपनी एंट्री थी। Stop-Loss चार सौ सात चार four zero seven point six five पर अपने आप जो Stop-Loss था वो लगाया था और प्रॉफिट जो बुक किए थे three ninety seven point zero five पर अपने सारे के सारे प्रॉफिट्स को हमने यहाँ पर बुक कर लिया था। हिंडाल्को ने हालांकि हमें वन साइडेड मोमेंटम ही दिखाया है, कोई बहुत बड़ा इसके अंदर रिवर्सल या यूँ कहें कि ट्रैप करने की कोशिश की नहीं इसको। Perfect. So twelve thousand eight hundred and twenty five rupees का प्रॉफिट है। अभी हम लोग देखेंगे कि कैसे हिंडाल्को के अंदर, इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार और से। ओके, किस तरह से हिंडाल्को के अंदर हमने ओपन इंटरेस्ट को लगाया, कैसे हमने वॉल्यूम स्पाइक को इसके अंदर पकड़ा और दोनों को मर्ज करके किस तरह से हिंडाल्को को ट्रेड किया और कैसे आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो, इसके ऊपर एक डिस्कशन जैसा भी हमने बताया, एक ओपन डिस्कशन हम लोग करेंगे जिससे कि आपको हेल्प हो जब आगे चल करके आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो या फिर मंडे को जब आप ट्रेड कोई एग्जीक्यूट करो तो इससे आपको हेल्प हो सके। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले एक नज़र हम लोग डालेंगे डे टाइम फ्रेम पर हिंडाल्को के अंदर हमारी क्या एनालिसिस रही थी, बिकॉज ये बहुत ज़रूरी होता है। जैसे कि जितनी भी मार्किंग्स है अभी आप लोगों ने देख लिया, एंट्री Stop-Loss टारगेट वगैरह की जो मार्किंग्स हैं सारी सारी की देख लिया आपने। अब यहाँ पर अगर हम लोग स्विंग्स ड्रॉ करते हैं तो देखिए स्विंग हम कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, हाइज लोज एंड प्राइस ने देखिए क्या किया है कि यहाँ हाई लगा दिया, लो लगा दिया, अगेन एक हाई लगा दिया, एक ये लो हाई और ये लो और अगेन ये हाई। इस तरह से हमने अपने स्विंग्स को ड्रॉ कर लिया। हो क्या रहा है, यहाँ से अभी प्राइस हमारा सीधे नीचे की दिशा तक गिर रहा है, यहाँ तक आया, बट ये प्राइस जो लास्ट वाली हमने लाइन ड्रॉ की है ये अभी बनी नहीं है, ये बन रही है। इसलिए हम क्या करेंगे, अपनी इस लाइन को जो अप साइड की तरफ है इसको हम छोड़ दें। अभी क्या कर सकते हैं, हालांकि प्राइस का जो मोमेंटम ये डाउन साइड की तरफ है, हम इसको ड्रॉ कर सकते हैं, बट इसको अभी हम छोड़ देंगे। क्योंकि छोड़ने के पीछे का रीज़न क्या है, क्योंकि ये वाली जो हम लाइन ड्रॉ करेंगे ये ट्रेड करने में हमें हेल्प नहीं करेगी। ट्रेड करने में जो हमें हेल्प कर सकती है वो ये वाले कुछ पॉइंट्स होंगे, या फिर इसके नीचे जो स्विंग लगे हैं ये वाले पॉइंट्स होते हैं, यही हेल्प करेंगे। तो इस वजह से चल रहा होता है मोमेंटम, हम उसको ड्रॉ नहीं करते। पहली चीज़। दूसरा, इन लाइंस को ड्रॉ करने के पीछे का रीज़न क्या है। देखिए हम लोग क्या करते हैं, सिंपली अक्सर हम लोग जब ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं तो वहाँ पर डे टाइम फ्रेम पर कुछ रीडिंग्स करते हैं कि प्राइस ने हाइस कहाँ पर लगाया, लोज कहाँ पर लगाया, किस कैंडल को ब्रेक किया और किस कैंडल की रेंज के अंदर प्राइस हमारा ट्रेवल कर रहा है। इससे पता ही चलता है कि प्राइस आज हम उसको वीक साइड में देख सकते हैं या फिर उसको एज अ स्ट्रॉन्ग मोमेंटम हम उसके अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, या फिर प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है। तो प्राइस के रीड करने के पीछे का रीज़न यही है। जस्ट आपको इस स्किल को डेवलप करना होगा कि कैसे आपको रीडिंग स्टार्ट करनी है और उस रीड करने के पीछे के जो नतीजे निकल रहे हैं या रीडिंग करने के बाद के जो रिजल्ट्स निकल रहे हैं वो रिजल्ट्स आपको किस तरह से हेल्प करते हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने में। अब जैसे हमें मालूम है कि ये मेरे स्विंग्स हैं और इसके ऊपर के स्विंग मेरे ये वाले हैं। अब हमें करना क्या है कि मान के चलिए ये वाला जो मेरा स्विंग लगा हुआ है यहाँ पर एक सपोर्ट एरिया बन रहा है मेरा। इस सपोर्ट के पास में मार्केट कर क्या रही है, जैसे कि यहाँ पर एक सपोर्ट लिया और प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया। दोबारा जब यहाँ पर आया प्राइस तो फिर से देखिए इसने सपोर्ट लिए, और फिर से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया, मतलब कि प्राइस तुम्हारा नीचे तो गिर रहा है बट वॉल्यूम्स कम हो रही हैं। और फिर से जब हमारा प्राइस अपसाइड की तरफ जा रहा है, ये स्ट्रक्चर याद होगा, हमने आपको बताया था एक वीडियो में, वॉल्यूम मेरी नीचे की तरफ गिर रही है और अगेन वॉल्यूम का ब्रेकआउट, प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ। देखिए वॉल्यूम का बहुत बड़ा गेम होता है ये। ऑपरेटर्स की जो हम लोग अक्सर बातें करते हैं फिर सुनते हैं ना कि वहाँ कोई बड़ा प्लेयर है, ऑपरेटर है, या फिर आप जितना भी ये सारी बातें सुनते हो उसमें होता क्या है, कोई भी दुनिया का ऐसा इंडिकेटर नहीं है जो आपको इनके आने की खबर दे दे, बट वॉल्यूम्स के थ्रू आप लिक्विडिटी को छुपा नहीं सकते, वॉल्यूम्स में वो शो हो ही जाएंगी। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उन वॉल्यूम्स का किस तरह से यूज़ करते हो। अब यहाँ पर जैसे ही वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ, प्राइस ने क्या किया, एक हाई मोमेंटम दिखा दिया, प्राइस प्रीवियस जो मेरा स्विंग था वहाँ तक पहुँच गया और वहाँ तक जाने के बाद में देखिए प्राइस हमारा फिर से नीचे की तरफ गिरा। यहाँ पर कम वॉल्यूम के साथ प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया था, बट यहाँ पर ज़्यादा वॉल्यूम के साथ हमारा प्राइस नीचे की दिशा तक गिरा। फिर से देखिए यहाँ पर इसने एक स्विंग लगाया, बट प्रीवियस स्विंग्स के पास ये प्राइस नहीं पहुंचा और यहाँ से देखिए क्या किया इसने, हमारे इस वाले स्विंग को, सबसे लेटेस्ट स्विंग को ब्रेक कर दिया डाउन साइड की तरफ। इसने इस चीज़ समझ में आई। अब प्रीवियस जितनी भी रीडिंग्स हैं इनको छोड़ करके क्या हम यहाँ तक पहुँच सकते हैं, क्योंकि इससे तो हमें पता चल गया ना कि ये मेरे सपोर्ट एरियाज हैं। वीडियो कुछ थोड़ा बहुत लंबा हो सकता है बिकॉज जब हम वीडियो बना रहे हैं कोशिश तो ये करते हैं कि छोटा वीडियो, बट अपने हाथ में नहीं रहता है कि कोई भी चीज़ अगर हमें समझानी है बतानी है तो पाँच या दस मिनट में हो नहीं सकती। अगर उसमें बीस मिनट लग रहे हैं तो बीस मिनट लगेंगे, अगर हम पाँच मिनट में उस चीज़ को कंप्लीट कर रहे हैं तो हो सकता है कि बहुत सारी चीज़ें मिस कर जाएँ। तो वीडियो बन रहा हो सकता है थोड़ा सा लंबा वीडियो, बिकॉज बहुत मेहनत लगती है वीडियोस वगैरह बनाने में, आप लोगों के साथ शेयर शेयर करने में, एडिट करना, इसको पहुंचाना आप लोगों तक। वो भी इस तरह की वीडियोस जो हम आप लोगों के लिए बनाते हैं ना, ये आप कहीं पर भी चले जाओगे तो हमें इतना यकीन है कि पैसे लेकर भी लोग कोई इस तरह की चीज़ें आपको नहीं बताएंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, बिकॉज आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है। अगले वीडियो में हम और भी ज़्यादा एफर्ट लगाते हैं। ओके, सो कोई भी अगर आपका सजेशन तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, या फिर आप कुछ क्वेश्चन हो तो उसको आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। ये सारे पॉइंट्स हमने देख लिए। अब यहाँ पर हो क्या रहा है, प्राइस जब दोबारा हमारे सपोर्ट लेवल पर आया, ये हम देख रहे हैं ना कि प्राइस हमारा सपोर्ट लेवल पर आया, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई। वॉल्यूम इंक्रीज होने के साथ साथ देखिए यहाँ पर कुछ मदर कैंडल टाइप का फॉर्मेशन भी हुआ है, मतलब कि इस रेंज के अंदर प्राइस हमारा रुका हुआ है, फंसा हुआ है। अब हिंडाल्को को हम ट्रैक कर रहे हैं। हिंडाल्को की ट्रैक करने के पीछे का रीजन क्या है, क्योंकि हिंडाल्को काफी दिन से हमारी एक रेंज के अंदर रुका हुआ है, फंसा हुआ है, है ना। अब अगर हमारी इस रेंज का ये ब्रेकआउट कर देता तो मोमेंटम हमें अच्छे मिल जाएंगे। हमने इसको कल ट्रेड नहीं कर दिया। मे भी हमें याद है कि लास्ट टू लास्ट वीक हमने दो ट्रेड हिंडाल्को के अंदर किए थे, एक में हम साइडवेज निकल गए थे और एक में कुछ दस से बारह हज़ार रुपये का प्रॉफिट उसके अंदर भी हमने बुक किया था। अच्छा मोमेंटम हिंडाल्को दिखाता है, बट होता क्या है कि आपको उस स्टॉक को लगातार ट्रैक करते रहना होगा।
अब यहाँ पर इन सभी लाइंस को हम डिलीट कर देते हैं। यहाँ पर हम इस नतीजे पर पहुँच गए कि प्राइस हमारा सपोर्ट पर है और अब की बार जैसे पिछली बार आया था तो इसके अंदर वॉल्यूम्स कम थी और अब की बार आया तो इसके अंदर वॉल्यूम्स ज़्यादा हैं। क्लियर है? तो ये पूरी रेंजेस मार्क करके हम अपने लेवल्स तक आ गए। अब यहाँ पर भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मेरे कौन से निकल करके आ रहे हैं, हम इस वाली रेंज को अप साइड की तरफ शिफ्ट कर देते हैं बिकॉज मेरा जो स्विंग क्रिएट किया इस कैंडल ने क्रिएट किया है और यही कैंडल मेरी इंपॉर्टेंट कैंडल भी है अगर हमें आज के लिए ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो। और प्रीवियस जितने भी मेरी लाइंस हैं हम इनको सबको डिलीट कर देते हैं। आई होप कि जितनी भी लाइंस हमने मार्क की आपको समझ में आया होगा कि हमने लाइंस मार्क क्यों की, इसके पीछे का रीज़न क्या है और इन लाइंस के थ्रू हम लोग रीडिंग करके पहुंचे कहाँ तक। अब वापस आ जाते हैं फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। अब देखना ये चार सौ सात रुपये साठ पैसे का ये जो लेवल है अपना, ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, ट्रेड एग्जीक्यूट करने के पीछे की मेरी ये जगह ये क्यों ज़रूरी हो जाती है। यहाँ पर पॉइंट कौन से मेरे चार सौ सात रुपये साठ पैसे। अभी धीरे धीरे हम लोग कहाँ पहुँच रहे हैं, ओपन इंटरेस्ट पर। Open interest and volume spike, इन दोनों को जब आप मर्ज करते हो तो बहुत अच्छा आपको एक ट्रेडिंग सेटअप मिलता है, बहुत अच्छा ट्रेडिंग सेटअप मिलेगा। अब जैसे यहाँ पर देखिए चार सौ सात रुपये साठ पैसे, ये एक रेंज बन गई आपकी, ये डे टाइम फ्रेम की मेरी इंपॉर्टेंट एरिया है। अब यहाँ पर प्राइस हमारा तोड़ के किस लेवल को आ रहा है, चार सौ दस रुपये को, ये वाला पॉइंट क्लियर है। चार सौ दस रुपये से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरा और ये मेरा डे टाइम फ्रेम का लेवल है और इसी डे टाइम फ्रेम के लेवल पर ही देखिए इतनी ज़्यादा वॉल्यूम आ गई, मतलब कि वॉल्यूम की एक स्पाइक आई है, एक अच्छी खासी वॉल्यूम इसके अंदर जनरेट हुई जिसका पता हमें लगा मॉर्निंग में मार्केट स्टार्ट होते ही। देखिए बहुत सिंपल सिंपल चीज़ें हैं, बिल्कुल भी इसमें परेशान मत हो जाइएगा या फिर कंफ्यूज मत हो जाएगा, बहुत आराम से समझने की कोशिश कीजिए। हम लोगों ने क्या किया, चार सौ दस रुपये का लेवल ये मार्क कर लिया हमने। अब चार सौ दस को मार्क क्यों किया, इसका आंसर आपको मिलेगा ऑप्शन चेन के अंदर। ये ऑप्शन चेन है हमारी, हिंडाल्को की ऑप्शन चेन है। ओके, अभी हिंडाल्को का जो प्राइस चल रहा है हमारा four hundred, three ninety five, three ninety, मतलब कि यहाँ पर हर पाँच रुपये पर ओपन इंटरेस्ट का एरिया बना हुआ है। अब मॉर्निंग में जो सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट हमारा बना हुआ था वो था हमारा चार सौ पाँच और चार सौ दस रुपये का एरिया। अभी थोड़ा बहुत आपको ओपन इंटरेस्ट जो मॉर्निंग में हम देख रहे थे यहाँ से फ़र्क है, बट हाँ चार सौ दस रुपये पर यहाँ पर सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट था और वो अभी भी बना हुआ है। कुछ डिजिट्स आपको ऊपर नीचे दिखेंगे अगर आपने मॉर्निंग में देखा होगा हिंडाल्को की ऑप्शन चेन को तो, अदरवाइज बहुत ज़्यादा फ़र्क आपको इसके अंदर दिखेगा नहीं। ये हम देख सकते हैं कि मॉर्निंग से <laughs> अभी में ओपन इंटरेस्ट के अंदर चेंजेस है और वो तो होंगे ही। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ है कि सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट हमको नज़र आ रहा है वो चार सौ दस रुपये के लेवल पर है। चार सौ दस रुपये पर बहुत ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है और यहाँ से देखिए minus one six seven point seven zero zero minus में दिख रही है ना ये ओ आई, और यहाँ पर देखिए बढ़ी हुई हैं, मतलब कि ये वाला जो एरिया हमारा बना चार सौ दस रुपये का, ये इंपॉर्टेंट एरिया बन गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया बन गया मेरे लिए। अब हमें मतलब नहीं यहाँ पर क्या कितना बढ़ रहा है, कितनी परसेंटेज हो रही है, क्या हो रहा है, बट हाँ ओ आई बढ़ रही है और एक साइड से कम हो रही है पुट साइड से, इसका मतलब ये है कि चार सौ दस रुपये का ये जो बीच का एरिया है ना, ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट एरिया बन रहा है।
तो हम लोग क्या करेंगे, चुपचाप 410 को मार्क कर लेंगे। और 410 के नीचे हम क्या देख रहे हैं कि हमारा एक डे टाइम फ्रेम का लेवल भी है जहाँ से प्राइस हमारा टकरा है। क्या अगर इसके नीचे, क्योंकि मॉर्निंग में क्या हुआ था, प्राइस जैसे ही नीचे की तरफ गिरा, गिरने दो इसको, गिर जाने दो, और जैसे ही यहाँ पर देखिए इसके अंदर एक रिट्रेसमेंट आया। अब आपको याद होगा एक सिस्टम हम आपको बताते हैं कि प्राइस हमारा लगातार नीचे की तरफ गिर रहा है और अपोजिट डायरेक्शन में जो फर्स्ट कैंडल बनती है इसका लो कितना इंपॉर्टेंट होता है।
याद होगा आपको
हमने क्या किया कि प्राइस की क्लोजिंग के बाद एक रिट्रेसमेंट का वेट किया और थोड़ा सा प्राइस में जो हमने अपनी एंट्री ली वो इस जगह पर ली। हालांकि कैंडल हमारी यही इंपॉर्टेंट थी, बट हमने जो अपनी एंट्री ली first green candle opposite direction की जो कैंडल होती है उस मेथड के अकॉर्डिंग, जैसे ही प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया यहाँ से हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। तो एक रिट्रेसमेंट था, हालांकि प्राइस हमको थोड़ा सा सस्ता मिला जिस वजह से यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। देखिए तीन चार मेथड्स हैं जिसका कि यूज़ हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं और सब एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। ओपन इंटरेस्ट को भी हमने रख लिया है यहाँ। अब ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर देखोगे तो चार सौ दस रुपये का लेवल है ही, ओपन इंटरेस्ट अपना सबसे ज़्यादा है यहाँ पर। और फिर हम देख रहे हैं कि ये वाला जो एरिया बन रहा है हमारा चार सौ रुपये का, ये भी ज़रूरी पॉइंट है। तो आप चार सौ रुपये का एरिया देखो, आप फोर हंड्रेड रुपीज़ पर आप यहाँ पर आकर के एक लेवल अपना मार्क करो।
चार सौ रुपये क्या
प्राइस ने क्या किया, हमारे इस लेवल को भी तोड़ दिया नीचे की तरफ। तो ऐसे ही क्या हो रहा है कि ओपन इंटरेस्ट हमारा बढ़ता चला जा रहा है, जैसे जैसे प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है ओपन इंटरेस्ट हमारा बढ़ता चला जा रहा है। सिक्स लाख और फिर यहाँ पर देखिए seventy three thousand one hundred, तो ये ओपन इंटरेस्ट का एरिया है। अब नेकेडली हम ऐसे ओपन इंटरेस्ट को मार्क नहीं कर लेंगे। हमने ओपन इंटरेस्ट का देखिए यूज़ कहाँ पर किया, इस चीज़ पर गौर कीजिएगा। हमने ओपन इंटरेस्ट का जो यूज़ किया है, एक हैवी ओपन इंटरेस्ट हो और प्लस हमारी वहाँ पर वॉल्यूम स्पाइक भी, मतलब कि अगर ये मेरा ओपन इंटरेस्ट का एरिया है तो यहीं पर देखिए हमारी वॉल्यूम भी आई है, यहीं पर वॉल्यूम आई है, तब हमने इस ओपन इंटरेस्ट का यूज़ किया। कोई भी हमने इसको बहुत हार्डली आपको एक्सप्लेन नहीं किया है, ना ही हम कोई ड्राइंग कर रहे हैं यहाँ पर, ना ही कोई स्टैटिक्स का इतना बड़ा कोई यूज़ कर रहे हैं इसके अंदर। सिंपली आपको बस ये देखना है कि वॉल्यूम स्पाइक एक सिंपल सी मार्केट के अंदर जब वॉल्यूम्स आती हैं, अभी हमने याद होगा कि इस वाली वॉल्यूम को इंडिकेट किया था, ये वाली वॉल्यूम, और इसके पहले की ये वाली वॉल्यूम्स, ये भी देखिए वॉल्यूम्स आई हैं हमारी, ये हमारे ओपन इंटरेस्ट के एरियाज पर आई हैं फोर वन ज़ीरो के लेवल्स पर, है ना। यहाँ पर भी देखिए प्राइस ने क्या किया कि इस जगह पर आकर के एक मोमेंटम डाउन साइड की तरफ दिखाया। ओके, तो ऐसे जब आप पीछे चलते चले जाओगे तो आपको जो वॉल्यूम्स दिखेंगे, अगर आपका एरिया इंपॉर्टेंट है तो देखेंगे आप कि वॉल्यूम भी उसी जगह पर आ रही हैं जो एरिया आपका ज़रूरी है। इसको कहते हैं वॉल्यूम स्पाइक्स, या फिर बल्क में जहाँ पर क्वांटिटीज उठती हैं तब आपको इस तरह के मोमेंटम्स दिखते हैं। मार्केट क्लोज होते हुए और ओपन होते हुए आपको हैवी वॉल्यूम्स दिख जाएंगे। आपको जस्ट करना क्या है कि इन स्पाइक्स का यूज़ करना है। अब चार सौ दस रुपये है, चार सौ दस रुपये के ऊपर जो आपका नेक्स्ट स्पाइक बनेगी या फिर जो नेक्स्ट ओपन इंटरेस्ट का एरिया निकल करके आएगा ओआई के अकॉर्डिंग, तो कौन सा एरिया निकलेगा वो चार सौ पंद्रह रुपये का। अब आप एक काम करो, चार सौ पंद्रह रुपये को यहाँ पर मार्क कर लो। देखिए फोर वन फाइव, ये देखिए, क्या हम लोग इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि ये जो चार सौ पंद्रह रुपये की स्पाइक है या फिर चार सौ पंद्रह रुपये के लेवल पर जो स्पाइक आई है वो एग्जैक्ट हमारे बिल्कुल सपोर्ट एरियाज पर है। ये स्पाइक मेरी इंपॉर्टेंट हो जाएगी। अभी हमने क्या कहा, बहुत ज़्यादा टफ या फिर ड्राइंग के थ्रू या फिर कैसे भी करके हम आपको नहीं समझा रहे, बहुत सिंपल वे में समझा रहे हैं। जस्ट आपको करना क्या है कि वॉल्यूम स्पाइक आपको देखनी है स्टॉक के अंदर आई है या नहीं, उस पर आपको देख लेना है जाकर के ऑप्शन चेन एनालाइज करना। हम ये मान करके चल रहे हैं कि आप लोगों को ऑप्शन चेन रीड करना आता है। अब यहाँ पर अगर हम ऑप्शन चेन रीड करना सिखाएंगे तो, तो फिर तो बहुत बहुत बड़ा वीडियो बन जाएगा ये। ओके, सो जस्ट एक इशारा कर रहे हैं आपको कि ये कहाँ पर आपकी सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है, तो ये मेरा एरिया इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ओके, अब हमें क्या देखना है, मे भी हो सकता है जब यहाँ पर आपका प्राइस चल रहा हो चार सौ पंद्रह रुपये के लेवल पर और उस दिन यानी कि सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल का जब हम ऑप्शन चेन देखें तो वहाँ पर हमें चार सौ पंद्रह रुपये के लेवल पर ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा दिखाई पड़े। अगर होगा तो ज़रूरी नहीं कि वो हो ही, अगर होता है तो ये एरिया मेरा इंपॉर्टेंट बन जाएगा। देखिए किस तरह से प्राइस ने हमारे इस लेवल पर रिएक्शन दिखाया है, देख पा रहे हैं। हमने कुछ भी मार्क नहीं किया, ना ही डे टाइम फ्रेम का कोई लेवल मार्क किया, ना ही लोअर टाइम फ्रेम का। जस्ट हमने क्या किया कि ये वॉल्यूम स्पाइक उठाई और इस कैंडल को मार्क कर लिया। और मार्क करने के पीछे का रीज़न क्या है, चार सौ पंद्रह रुपये का ओआई का लेवल अपना ओपन इंटरेस्ट। ओके, सो इस तरह से हम इसको मार्क करते हैं। ओपन इंटरेस्ट में आपको अपनी इन ओआई लेवल्स को ऐड करना है। और फिर से, फिर से हम आपसे बोल रहे हैं कि नेकेडली इसका यूज़ मत करने लगना, पहले थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, इसको लेकर के अभ्यास करो, सीखने की कोशिश करो। अचानक से अरे वाह अरे वाह बहुत अच्छी चीज़ पता चल गई, आप कल ही जा करके हम bank nifty में मारते थे क्योंकि हमको मालूम है जितने भी अपने पास ट्रेडर्स हैं वो ब-, ब-, सीखते हैं, Price Action सीख रहे हैं, बट उसका जो यूज़ कर रहे हैं वो डेरिवेटिव्स में कर रहे हैं। अभी होगा कुछ दिन के बाद से हम मे भी प्लान कर रहे हैं कि नेक्स्ट वीक या नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक, देखिए हम बोल देते हैं बट उसके ऊपर थोड़ा सा प्रैक्टिकली जब हम काम करने जाते हैं तो मुश्किल होती है। हाँ प्लान कर लेते हैं बट प्रैक्टिकली जब काम करने जा रहे हैं तो काफ़ी सारे जो, और अब हम कोशिश कर रहे हैं कि ऑप्शंस के जो भी ट्रेड हम एग्जीक्यूट करते हैं आप लोगों के साथ उसको शेयर करें।
एक तरह से कह
ओके, अब इसमें होगा क्या, हो सकता है कि इक्विटीज़ को हम अपने दूसरे सिस्टम पर या फिर दूसरे अकाउंट पर चलाते हैं और मेन हम पूरी तरह से फिक्स हो जाएं अपने ऑप्शन चेन के ऊपर, सॉरी <laughs> ऑप्शन ट्रेडिंग के ऊपर। तो मे भी हो सकता है अब हम ऑप्शन ट्रेडिंग की वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करें और कोशिश ये करेंगे कि किस तरह से कम कैपिटल में, अब ऐसा नहीं कि एकदम से आप पाँच दस पंद्रह बीस लॉट के साथ हम काम करना स्टार्ट कर दें, हालांकि कर सकते हैं, लेकिन हम कोशिश ये करेंगे कि जो प्रोसेस होता है ना, प्रॉपर एक प्रोसेस सीखने का जो प्रोसेस होता है, हम धीरे-धीरे स्टार्टिंग करेंगे। किस तरह से आप कम क्वांटिटीज़ में अपनी कैपिटल को ग्रो करोगे, वन या फिर टू लॉट्स के साथ हम काम करना स्टार्ट करेंगे और कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स हम ग्रैब करें। टू लॉट्स में भी हम लोग आठ से नौ हज़ार रुपये अगर हम मान करके चल रहे हैं कि, अ, सात या आठ हज़ार रुपये हम आराम से बना सकते हैं ऑप्शंस के अंदर, सिर्फ दो लॉट में। लेकिन आपका एक प्रॉपर सिस्टम होना चाहिए, वो सारा का सारा सिस्टम हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे।
कोशिश करेंगे कि जो भी अगर आप लॉस करो, ऑप्शंस के अंदर लॉस कर रहे हो, फिर डेरिवेटिव्स में फ्यूचर्स के अंदर लॉस कर रहे हो, तो वो आपका पूरी तरह से बंद हो या फिर यूँ कहें कि कंट्रोल हो जाए। तो बने रहिएगा हमारे साथ चैनल पर। अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अभी हमने क्या बताया कि कैसे open interest and volume spike को हम लोग मैच कर दें, किस तरह से हम लोग उसको मिलाते हैं, जिसका कि एग्जाम्पल भी हमने यहाँ पर अभी आपको दिखाया। ओके, सो इस तरह से आपको करना क्या है, हालांकि ये सिर्फ हिंडाल्को का ही था जो कि ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया और इस सिस्टम के थ्रू ही ट्रेड एग्जीक्यूट किया, और एक दो एग्जांपल भी हमने आपको जैसे यहाँ पर दिखाया, ये वाला एग्जांपल दिखाया। इसी तरह से कोई भी स्टॉक आप उठाओ, आप करना क्या है कि यहाँ पर हमारा एक ओपन इंटरेस्ट है, जस्ट इमेजिन कि थ्री एटी रुपीज़ का हमारा एक ओपन इंटरेस्ट का एरिया है। यहाँ पर आपका प्राइस पहुँच रहा है और पहुँचते पहुँचते इसके अंदर क्या हो रहा है कि वॉल्यूम स्पाइक आ रही है, बड़ी सी स्पाइक आ रही है। अब मोमेंटम्स आपको देखने कि यहाँ से किस तरह के हो रहा है और हम इसके थ्रू अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। अगर आपको बाई साइड में जाना है तो हम कोशिश करेंगे कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ ब्रेकआउट हो, और अगर सेलिंग करनी है तो वेट करना है कि प्राइस हमारा नीचे की तरफ ब्रेकआउट हो, तो यहाँ से हम शॉर्ट सेलिंग करें। वॉल्यूम्स के बहुत सारे ऐसे यूजेस हैं, जैसे कि, अ, वॉल्यूम स्पाइक आपकी आ गई। अगर हम बताने लगेंगे वॉल्यूम के बारे में बहुत कुछ, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हम बता सकते हैं वॉल्यूम्स के ऊपर। अब जैसे कि इसको जस्ट एक एग्जांपल समझिएगा कि एक हमारा लेवल है, ठीक है, प्राइस ने हमारी रेंज का ब्रेकआउट कर दिया अपसाइड की तरफ और यहाँ पर हैवी वॉल्यूम आ गई, और इससे पहले हो क्या रहा था, देखिए कम कम वॉल्यूम आ रही थी, है ना, और अचानक से प्राइस में ज़्यादा वॉल्यूम आ गई और प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया। अब होगा क्या कि यहाँ से आपका प्राइस में भी हो सकता है साइडवे हो जाए, अपसाइड के मोमेंटम दिखाते दिखाते आपका प्राइस साइडवे हो जाए इस तरह से, है ना, और यहाँ से वॉल्यूम भी आपकी गिरने लगे, गिरने इन द सेंस कि वॉल्यूम आपकी कम होने लगे, एक नॉर्मल बिल्कुल वॉल्यूम आ जाए और प्राइस यहाँ पर आपका साइडवे है, मतलब कि प्राइस साइडवे और वॉल्यूम आपकी कम हो रही है, लगातार वॉल्यूम्स आपकी कम होती चली जा रही हैं। और फिर से क्या करेगी मार्केट, एक ब्रेकआउट यहाँ पर देने की कोशिश करती है, और जो ब्रेकआउट होता है, प्राइस ने यहाँ से ब्रेकआउट मारा और यहाँ से वॉल्यूम के भी ब्रेकआउट हो गए, जिससे कि होता है क्या, ट्रेड के सक्सेसफुल होने के चांसेस 70 टू 80% इंक्रीज हो जाते हैं। एक सही एनालिसिस की ज़रूरत आपको हमेशा पड़ेगी, इसलिए हम बार बार बोलते हैं कि कोशिश करिए सीखने की, सीखिए उसके बाद में काम कीजिए, बहुत सारी हेल्प मिलेंगी, एक प्रोसेस में आप आ जाओगे, उस प्रोसेस का हाथ में होना बहुत ज़रूरी है। तो आई होप कि जो भी चीज़ें अभी हमने बताई हैं, जो भी समझाई, जैसे देखिए अभी, अ, कल कोई अपना प्रॉफिट नहीं था, तीन हज़ार रुपये का कुछ हमने लॉस बुक किया था, उसके पहले जीरो प्रॉफिट ज़रूर, क्योंकि मार्केट ही वैसी चल रही है और जो हो रहा है प्रॉफिट हो रहा है, हम प्रॉफिट आपके साथ शेयर कर रहे हैं, लॉस हो रहा है लॉस शेयर कर रहे हैं। पीएनएल भी लास्ट वीक हमने अपना शेयर किया था, कोशिश करेंगे इस वी-, इस मंथ का भी पीएनएल पूरा का पूरा आप लोगों के साथ हम शेयर करें, जिससे कि ट्रांसपेरेंसी एक तरह से बनी रहे। काम करते रहिए, लगातार काम करते रहिए। कुछ अगर क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में आप क्लियर कर सकते हो हमसे। एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, तब तक के लिए थैंक्स एंड आई होप कि जो भी चीज़ें हमने समझाई हैं पूरी तरह से आपकी क्लियर हुई होंगी। So good bye and we will meet again.